नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel exam Guru tips and tricks में। दोस्तों 8 तारीख को आपके सेकंड फ़ेज़ के एग्जाम खत्म हो रहा है तथा 8 तारीख से 19 तारीख के बीच में आपके थर्ड फ़ेज़ के एग्जाम चलेंगे और 19 तारीख से बाद हो सकता है 20 से 6 तारीख तक जो हमने एक्सपेक्टेड बताया संभावित आपके चौथे फ़ेज़ के एग्जाम हो सकते हैं, जिसमें सबसे महत्वपूर्ण गोरखपुर जोन रहने वाला है, कलकत्ता जोन, मुंबई जोन, ये आपके चार जोन बचे हैं जिनके बारे में अगर जो मैं बात करूं जिसमें कोलकाता, मुंबई, हुबली और गोरखपुर इनके एग्जाम्स चौथे फ़ेज़ में होंगे। मुझे लगता है कि चौथे फ़ेज़ में बचे हुए सारे सारे चार जोन के करा के रेलवे ग्रुप डी का जो एग्जाम का कार्यक्रम वो समाप्त कर देगा। ठीक है, एक बात और मैं कहना चाहता हूं, आप सब लोग फिजिकल की तैयारी करते रहिए। फिजिकल की तैयारी के लिए सर कितना नंबर हमने कर लिया तो फिजिकल की तैयारी स्टार्ट कर देना चाहिए, उसके लिए भी आपके लिए वीडियो इंपॉर्टेंट हो जाता है। अंतिम कट ऑफ मैंने क्यों लिखा है, क्योंकि आपको इसमें और भी टीचरों का डेटा मैं दिखाने वाला हूं। इसके बाद मैंने क्या बताया था वो भी हम बात करेंगे। ठीक है, आप सभी को पता है कि प्रीवियसली भी ग्रुप डी के एग्जाम्स हुए थे, प्रीवियसली भी कट ऑफ आए थे 2018 वाले, तो उसमें क्या कट ऑफ आया था वो आप सबको पता है। नॉर्मलाइजेशन किस हिसाब से हुआ था, किस हिसाब से नंबर बढ़े थे। और जब भी मैं बात करता हूँ कट ऑफ के बारे में तो नंबर ऑफ क्वेश्चंस की बात करता हूँ कि कितने क्वेश्चंस करके आना। उसको आप नंबर नंबर से रिलेट मत करना कि सर ने पैंसठ क्वेश्चन बोला तो वो पैंसठ नंबर, पैंसठ नंबर नहीं है, नंबर नॉर्मलाइजेशन होता है या परसेंटाइल वाली चीजें होती है तो नंबर कहीं ना कहीं बढ़ के आते हैं। ठीक है, तो ये आप सबको पता है। ये शुरू करते हैं, उससे पहले जो आपने ग्रुप डी का फॉर्म डाला है तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, जिससे आने वाले सारे वीडियो के अपडेट्स एंड नोटिफिकेशन मिलते रहे। ये शुरू करें, यहाँ पे सबसे पहले हम बात करें एग्जामपुर सर विवेक सर के बारे में बात करें तो इन्होंने क्या बताया था सेफ स्कोर के बारे में, इन्होंने sixty four to sixty two बताया था मिनिमम और 65 मैक्सिमम बताया था। ये 62 मिनिमम और 65 यहाँ पे अधिकतम बताया था। ठीक है, और यहाँ इन्होंने ये भी बोला था कि कम से कम गलत अटेम्प्ट करने की कोशिश करें। अगर जो कोई टीचर आपको बोलता है कि पैंसठ क्वेश्चन आप करके आओ, पैंसठ क्वेश्चन करके आओ, आपका 100% सिलेक्शन हो जाएगा, आपको कोई नहीं रोक सकता। तो ये पैंसठ याद रखना, वो पैंसठ इसलिए बोलता है कि आपकी एक्यूरेसी वहां पे कम से कम होनी चाहिए। और कम से कम मतलब आपको बोला, आप, आपसे बोला कि पचासी करके आओ, अस्सी करके आओ, और आपसे ये नहीं बोला ना कि अस्सी पचासी करके आओ, आपसे बोला पैंसठ करके आओ। पैंसठ में आपसे बोला पैंतीस छोड़ के आओ, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन यहाँ पे पैंतीस गलत नहीं करना, अगर जो आपको आता तो आप करो, लेकिन गलत नहीं करना है। और आप इस कंफ्यूजन में रहते हो कि आप पैंसठ नहीं पैंसठ करके चले आते हो, उसमें से बीस गलत करके आओगे और सर जी पैंतीस पैंसठ करके आते तो मैंने सिलेक्शन, ये तो ये तो गलत बात है, कहीं नहीं लिखा है ऐसा। ठीक, तो ये चीजें याद रखना। इसके बाद अगर जो हम बात करें सक्सेस की 98 चैनल ने बताया था 64 यहाँ पे जनरल के लिए बताया था, ओबीसी के लिए 62 प्लस, पचपन से छप्पन बताया था एससी के लिए, बावन से तिरपन यहाँ पे एसटी के लिए, ईडब्ल्यूएस के लिए पचपन बताया था, फेज वन के लिए बताया था उन्होंने। खैर एमडी क्लासेस के सत्यम सर की बात करें, इन्होंने क्या बोला था, जनरल के लिए साठ से पैंसठ रहेगा, ओबीसी के लिए पचपन से साठ, एससी के लिए इक्यावन से पचपन, वहीं पे इन्होंने एसटी के लिए छप्पन से इक्यावन बोला था। ठीक, इसके बाद यहाँ पे देखो प्लस तीन माइनस तीन हो सकता है, यानी कि प्लस तीन ऊपर भी जा सकता है नीचे भी जा सकता है, इनके द्वारा बताया गया था। ठीक है, इसके बाद अगर जो हम बात करें यहाँ पे राहुल सर की बात करें, इन्होंने यहाँ पे कंपेयर किया था सिर्फ मुंबई जोन की अगर जो हम बात करें तो दस हजार सात इन्होंने प्रीवियस ईयर से कंपेयर करके बताया था, सड़सठ गया था प्रीवियस ईयर में। इस बार इन्होंने जो बताया, इस बार इन्होंने जो बताया यहाँ पे तिरसठ से सड़सठ के बीच में बताया जनरल के लिए, ओबीसी के लिए साठ से चौसठ, चौवन से उनसठ यहाँ पे बताया है, एससी के लिए, एसटी के लिए बताया यहाँ पे पचास से पचपन के बीच में। वहीं पे अगर जो हम बात करें पाठशाला, रेलवे पाठशाला चैनल ने यहाँ पे जो अब का कटऑफ बताया, जो अब होने वाला है, इन्होंने जनरल का बताया साठ से सड़सठ के बीच में रह सकता है, ईडब्ल्यूएस का पचपन से साठ बताया, ओबीसी का देखिए अट्ठावन से तिरसठ बताया, ठीक है, और एससी का बावन से सत्तावन। ये अलग अलग जोन का डेटा है, लेकिन यहीं पे सबसे मैक्सिमम ही हम लेके चलते हैं। तो कुल मिला के अप्रॉक्स अगर जो हम एक मीडियम लेके देखें, औसत लेके जी के एवरेज लेके देखें, तो कुल मिला के यहाँ पे अप्रॉक्स जनरल का इन्होंने भी पैंसठ ही बताया है। और मैंने भी आपको एक्सपेक्टेड कट ऑफ की वीडियो बनाई थी, तो मैंने बताया था कि पैंसठ प्लस आप रहने की कोशिश करना, सड़सठ जाते हो तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन पैंसठ प्लस आपको रहना है। और जब भी मैं बोलता हूं कट ऑफ के बारे में, मैं क्वेश्चंस की बात करता हूं, एक्यूरेसी वहां पे मैटर करती है। अब आपसे बोला मैंने कि भाई साठ क्वेश्चन करके आओ। अब आप लोगों के कमेंट्स क्या आते हैं कि सर हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी तो कोई कर ही नहीं सकता है, हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी कोई नहीं। इसका मतलब ये है आपने तीन साल कोई पढ़ाई नहीं की है। भाई आपसे ये नहीं ना बोला जा रहा है कि आप अस्सी करके आओ, अस्सी करके आओ। अगर जो मैं अस्सी बोलता और कहता हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी करके आओ तो आप कह सकते थे, तो आपका हक बनता था कमेंट करना सर हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी कोई नहीं कर सकता, आप पेपर दे दो, आप भी नहीं कर पाओगे। ये आपके गलत सोच है, गलत कमेंट है, ये एकदम गलत सोच है। हमने यहाँ पे अस्सी नहीं बोला, सौ में कितना सिक्सटी फाइव परसेंट, कोई बड़ी बात नहीं है। रीजनिंग के जहां पे थर्टी परसेंट क्वेश्चन, जहां पे थर्टी परसेंट नंबर आपके रीजनिंग के आ रहे हैं, जहां पे ट्वेंटी फाइव परसेंट मैथ के आ रहा है, यहां पे ये कोई बड़ी बात है। तीस बीस पचास पचपन तो यहीं से आ जा रहे हैं, है? तो यहां कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। तो आइए हम एक डेटा देखने की कोशिश करते हैं। ये मैंने बोला था, आपको बताया था, अब से मैं बताना चाहता हूं, ठीक है। देखो अभी देखो तीसरे पेज का चौथे पेज का एग्जाम होने वाला है, ठीक है, होने वाला है, ठीक है, तीसरे फेज का चौथे फेज का। अब यहीं पे बात कर रहे हैं, अब सबसे पहले हम रीजनिंग की बात कर लेते हैं, हम रीजनिंग की ही बात कर लेते हैं। अब कहोगे सर जी रीजनिंग में तीस क्वेश्चन आते थे, तो मैंने पहले बोला था कि पच्चीस पच्चीस करके आओ, लेकिन देखो पांच क्वेश्चंस की बात करें, रीजनिंग का सॉल्व करने का तरीका अब थोड़ा सा आपको बदलना पड़ेगा। मैंने आज सुबह भी बताया था रीजनिंग तीस क्वेश्चन आने हैं, ये तो सबको पता है। अब यहाँ पे अगर जो बात करें पंद्रह से अट्ठारह क्वेश्चन आपके चार से पांच टॉपिक से आना है। ये कैसे सर जी? मैंने देखा है पिछले दो शिफ्टों के एग्जाम में। क्या टॉपिक है सर जी? कोडिंग डिकोडिंग है, सीरीज में अल्फाबेट का सीरीज और नंबर सीरीज, ये हो गया। तीसरा हो गया कथन निष्कर्ष, इसके अलावा डायरेक्शन टेस्ट, और पांचवा आपका हो गया सीटिंग अरेंजमेंट। ये पांच टॉपिक ऐसे हैं जिनको आपको लगा डालना है, बढ़िया पर डालना है। पंद्रह से अट्ठारह क्वेश्चन आपके यहीं आ रहे हैं। देखो रीजनिंग का सबसे पहले आप ये मान के चलना, पहले रीजनिंग अगर जो आपको क्वेश्चन मिला तो उन्हीं क्वेश्चन को करना है जो एक से डेढ़ मिनट दो मिनट के भीतर आपका हो जाएगा। पहली बात, एक से डेढ़ दो मिनट के भीतर जो क्वेश्चन हो जाएगा पहले उन क्वेश्चंस को करने की कोशिश करना।
जिस भी क्वेश्चन में लगता है, मान लो आपको तीस क्वेश्चन आए, मान लो पाँच क्वेश्चन ऐसे लगे कि जो बहुत टाइम टेकिंग है तो उसको आप छोड़ दो। छोड़ दो, इसका मतलब ऐसा नहीं आपको नहीं करना, लेकिन आपको एक दो क्वेश्चन, तीन क्वेश्चन आता है, आप वहाँ लिख लो कि तीसरा क्वेश्चन, चौथा क्वेश्चन मुझे आता है, लेकिन अभी नहीं करूँगा क्योंकि मुझे टाइम में पूरा पेपर कंप्लीट करना है, ये मैं बाद में करूँगा, इस बात के लिए आप रख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे आपने मान लो पाँच छोड़ा तो पच्चीस करो, है, पहला काम पच्चीस करना है जो आपका हो सकता है, नहीं आ रहा तो एक काम करो बीस ही क्वेश्चन कर लो, कोई दिक्कत नहीं, बीस क्वेश्चन कर लो, इतना तो कर सकते हो ना रीजनिंग में, दस छोड़ने के बाद। और दस में भी ऐसे भी मैंने छुड़वाए हैं जो आप कर सकते हो लेकिन टाइम टेकिंग है, ठीक है। तो पहला काम आपने टारगेट बना के रखा कि रीजनिंग में मुझे पहला काम बीस करना है, ये तो बीस आप करना है सही सही हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के साथ, और टाइम यहाँ पे बचा लिया आपने, टाइम बचा लिया। मैथमेटिक्स में कहोगे सर जी बहुत टफ आ रहा है, ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है, हर पेपर में अगर जो तीस क्वेश्चन आना, पच्चीस क्वेश्चन आना, तो पांच क्वेश्चन टफ रहेगा ही। तो मैंने बोला ना कि मैथ में पांच क्वेश्चन टफ वाले छोड़ दो, वो नहीं आता है, हैं? कम से कम आसान वाले करो ना, आसान क्वेश्चन भी आ रहा है ना, है, सिंपल परसेंटेज निकालना, सिंपल हमने देखा कि किस प्रकार से दशमलव और करड़ी वाले सवाल आ रहे हैं, हैं, बेलन के फॉर्मूले पे सवाल है, वो सब नहीं लगा पाओगे। अब तो आपका तो बेनिफिट ही है, आप देख रहे हो कि कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे जाए, आप उनको एनालिसिस करते चलो, आपके लिए तो बेनिफिट है। तो चलो आप कितना लगा पाओगे मैथ में, सही सही बताना है, क्या बीस कर लोगे पच्चीस में? आप कहोगे नहीं सर जी आप करके दिखाओ, हम बीस कैसे कर लेंगे। चलो ठीक है, हम अट्ठारह कर लोगे कि नहीं बताओ? अरे सर जी हम गणित में बहुत कमजोर है। तो उसी के लिए आपके गणित के कमजोरियों को दूर करने के लिए हमने एग्जाम से पहले आपके मैथमेटिक्स के 500 क्वेश्चन के लिए बात, मैं मैं साइंस की बात अब नहीं करूंगा क्योंकि साइंस मैंने जैसा सोचा था वैसा पेपर नहीं बन रहा है, अलग बन रहा है, तो इसलिए मैं साइंस की बात नहीं करूंगा। हम मैथ के पीडीएफ की बात करेंगे जिसमें 500 क्वेश्चन के आपके गेस्ट पेपर के पीडीएफ मैंने कंप्लीट तैयार किए। आपकी कमजोरियों को देख के आप उसे लगा लो, 15-16 क्वेश्चन आप वहीं वहीं से फंस जाएंगे। और मैंने दो वीडियो बना के बताया किस प्रकार से 70-75 क्वेश्चन सिर्फ उन 500 क्वेश्चन में से फंसे हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में जितना जल्दी ले ले सकते हो ले लेना, ठीक है। हम बात कर रहे हैं, आप 18 क्वेश्चन कर सकते हो ना? नहीं सर जी गणित बहुत वीक है। चलो आपने पीडीएफ से पढ़ लिया, आपने 16 क्वेश्चन कर लिया, हाँ मान लेते हैं कि आपने मैथमेटिक्स में 25 में 16 क्वेश्चन कर लिया। अब इससे कम तो मैं नहीं कहूंगा। अब कहोगे साइंस में सर, साइंस में 25 आता है, हमने बोला साइंस में 25 आता है, है पांच न्यूमेरिकल आ गया। अब न्यूमेरिकल आपने नहीं पढ़ा तो जो पांच न्यूमेरिकल छोड़ दो, कोई दिक्कत नहीं है, कम से कम जो 20 वो आए वो तो कर सकते हो। नहीं सर जी हमने साइंस भी अच्छे से नहीं पढ़ा, अब 20 कैसे कर पाएंगे बताइए सर जी, कितना कर लें, हैं? चलो 18 कर सकते हो? नहीं सर जी, हैं, कर ही क्या सकते हो, पढ़ाई तो की नहीं तुमने। चलो ठीक है, हमने मान लिया साइंस में आपने 16 क्वेश्चन कर दिया, सही सही की बात कर रहा हूं, याद रखना। चलो गलत करते हो, हमने बोला साइंस में आपने सिर्फ 15 क्वेश्चन कर दिया, 15 क्वेश्चन कर दिया, एक्यूरेसी आपकी 100% है अभी भी।
मैथ में मैंने सोलह ही बोला है, याद रखना, आठ क्वेश्चन नौ क्वेश्चन छुड़वा रहा हूँ, है? दस क्वेश्चन यहाँ साइंस में मैंने छुड़वा दिया, ठीक है? रीजनिंग की बात कर लेते हैं। अब देखो यहाँ पे जी के जनरल अवेयरनेस की बात करें, मैं यहाँ पे बारह लूँगा क्योंकि पेपर इस हिसाब से आ रहा है कि करंट अफेयर्स और साइंस अच्छे से पढ़ो, जी के अच्छे से पढ़ो तो आप बारह कर लेते हो, कोई दिक्कत नहीं, बच्चे करके आ रहे हैं, ठीक है? चलो अब आते हैं हम रीजनिंग पे। रीजनिंग में आपने बीस तो पहले कर लिया था, अब आपके पास लगभग इतना करने के बाद दस पंद्रह मिनट टाइम हंड्रेड परसेंट बचना ही बचना है। अब यहाँ से तीन क्वेश्चन मान लो आपने कर लिया, तीन से चार क्वेश्चन आपने कर लिया, कौन से जो आपके लंबे थे, जो आप टाइम बचेगा तब छोड़ा था, तो मान लिया आपने चार क्वेश्चन कर लिया रीजनिंग में, तो यहाँ से चौबीस पहुँच गए, नहीं चौबीस पहुँचे तो तेईस पहुँच गए, ठीक है। तो यहाँ पे आपने तेईस कर लिया रीजनिंग में, कितना तेईस। चलो अब एक बात आंकड़ा इसको मैं हटा देता हूं, अब इस सब की जरूरत नहीं है। आपने पूरा टाइम लिया, बारह क्वेश्चन जीके में किया, सोलह क्वेश्चन मैथ में किया, तेईस क्वेश्चन रीजनिंग में किया, साइंस में कितना किया पंद्रह, ठीक है। तो कितना हो जाता है छह तीन नौ दो ग्यारह पांच सोलह का छह हासिल एक, एक दो तीन चार पांच छह, छाछठ क्वेश्चन। और ये छाछठ में आपकी एक्यूरेसी हंड्रेड परसेंट है। मान लो एक क्वेश्चन गलत भी हो जाता कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। पैंसठ आपने किया, ठीक है, अच्छा है, अच्छा स्कोर है, ठीक है, अच्छा स्कोर है। अब जाओगे पीटी की तैयारी करना शुरू कर दो, ठीक है। यहीं पे अगर जो आप, यहीं पे अगर जो आप थोड़ा सा संतोष नहीं हो रहा तो आप रीजनिंग में प्लस एक से दो कर सकते हो, है। मैथमेटिक्स में आप आराम से अट्ठारह कर सकते हो, जिस हिसाब से पेपर आ रहा है कोई दिक्कत नहीं है। यानी यहीं पे साइंस में आप अगर जो एक से दो क्वेश्चन और करते हो तो ये टोटल आपका सत्तर पहुंच जाएगा। तो कोई माई का लाल आपको नहीं हटा सकता, सत्तर क्वेश्चन आपको, कोई माई का लाल आपको सत्तर क्वेश्चन करके आते हो आपको फेल नहीं कर सकता। एक बात और याद रखना, एक बात और याद रखना जो आप कर सकते हो कि आपने यहाँ पे आपको पता है कि आपने पैंसठ क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लिया, हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी है और आपके पास अभी भी दस मिनट का टाइम बचा है। क्या बचा है? दस मिनट का टाइम बचा है। तो वहां पे आपको बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे होंगे जहां पे थोड़ा सा आपको लग सकता कि ये छह सात क्वेश्चन अगर जो मैं लगाता हूं तो इनमें से तीन क्वेश्चन चार क्वेश्चन सही हो जाएंगे और ये दो तीन गोल गलत हो जाएंगे। तो वहां पे आप तीन चार क्वेश्चन में तुक्का ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, वहां पे आप मार सकते हो। लेकिन ये कहो कि बैठ के आपने तुक्का मारना शुरू कर दिया, लेकिन पहला काम आपका यही होगा कि आप पैंसठ प्लस क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के साथ अटेम्प्ट करो, आप अपना एक जगह बना लो, उसके बाद ये चीजें करो। ऐसा नहीं करना कि दस के दस मारे, दस के दस गलत हो गया तो ये गलती हो जाएगी। जहां पे थोड़ा बहुत कंफ्यूजन है, जहां पे थोड़ा सा सेल्फ कॉन्फिडेंस आपका काम करता है, वो चीजें कर सकते हो। नेग्लेक्ट करके कर सकते हो कि भैया ये चार ऑप्शन है, ये दो तो होगा नहीं, तो इन्हीं दोनों में से कोई ऑप्शन होगा, तो मुझे तो यही लग रहा, तो वहां लगा सकते हो, ठीक है। तो I hope आपके समझ में आ गया होगा कि क्या सेफ स्कोर रह सकता है जो आपका थर्ड फेज में एग्जाम है, फोर्थ फेज में एग्जाम है, या फिर आपका हो चुका है। तो ये सारी चीज़ें पॉइंट को ध्यान रखना। पीटी की तैयारी शुरू कर दो। एक चीज़ ध्यान रखना, रेलवे बहुत तेजी से काम कर रहा है, ठीक है। जैसे ही रिजल्ट आता है तुरंत आपकी आपके पीटी स्टार्ट कर दी जाएंगे, टाइम नहीं मिलेगा आपको तैयारी के लिए, ठीक है। बाकी अगर जो कोई डाउट है तो कमेंट्स करके पूछ सकते हो। चलिए मिलते हैं क्लास में, बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।